हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत करती हूँ D N P India में। इस वक्त की दस बड़ी खबरों से हम आपको रूबरू कराएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सारे वाद और विवाद एक तरफ और राष्ट्रवाद एक तरफ। यूपी के लोगों ने ठान लिया है कि होली आने से पहले दस मार्च को ही रंगों की धूम होली धूमधाम से विजय की होली मना लेंगे। वहीं फतेहपुर बुंदेलखंड के क्षेत्र में पराक्रम और वीरता यहाँ के लोगों के नसों में खून में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल यानी शुक्रवार को बड़ी सौगात देने जा रहे हैं। पीएम मोदी कल शाम साढ़े चार बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए महाराष्ट्र में ठाणे और दीवा को जोड़ने वाली अतिरिक्त रेलवे लाइनों का उद्घाटन करेंगे। पीएम मोदी इसके अलावा मुंबई उपनगरी रेलवे की दो उपनगरी ट्रेनों को भी हरी झंडी दिखाएंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी कहते हैं कि पंजाब में भैये नहीं आएंगे। उन्होंने पूछा कि क्या गुरु नानक देव जी ने कहीं संदेश दिया था? कांग्रेस बांटकर सत्ता हासिल करना चाहती है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने यह भी कहा है कि वो दो दिनों से पंजाब में है। उनका सौभाग्य है कि उन्हें अमृतसर आने का मौका मिला। पंजाब में अमृतसर से खेमकरन जा रही डी एम यू को इस्लामाबाद के नजदीक रेलवे फाटक के पास पटरी से उतर गई। ट्रेन में करीब पच्चीस सवारियां सवार थी। हैरानजनक बात ये रही कि ट्रेन पटरी से उतर गई। इस बात का पता ना तो गार्ड को पता चला और ना ही ड्राइवर को। हरियाणा के नागरिकों के लिए गुरुवार का दिन राहत देने वाला साबित हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने आज हरियाणा सरकार के निजी क्षेत्र की नौकरियों में स्थानीय लोगों को पचहत्तर फीसदी आरक्षण देने के फैसले पर रोक लगाने वाले पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के आदेशों को रद्द कर दिया है। कोर्ट ने हाईकोर्ट को एक महीने के अंदर इस मुद्दे पर फैसला करने के लिए कहा है। अब आंध्र प्रदेश में भी हिजाब विवाद की एंट्री हो गई है। विजयवाड़ा में एक निजी स्कूल में गुरुवार को बुर्का पहनकर पहुंची दो छात्राओं को परिसर में प्रवेश करने से मना कर दिया गया। हालांकि बाद में सरकारी अधिकारियों के निर्देश पर वो मान गए। दिल्ली के पुरानी सीमापुरी इलाके में संदिग्ध बैग मिलने से हड़कंप मच गया। दिल्ली के पुराने सीमापुरी इलाके में संदिग्ध बैग मिलने के बाद वहां सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई। मौके पर दमकल विभाग की गाड़ियां भी पहुंची। गाजीपुर आर डी एक्स मामले की जांच के दौरान स्पेशल सेल को पुरानी सीमापुर स्थित एक मकान की जानकारी मिली। देश के सबसे युवा मेयर आर्या राजेंद्र शादी के बंधन में बंधने जा रही है। तिरुवनंतपुरम की मेयर आर्या राजेंद्र विधायक के एम सचिन देव के संग सात फेरे लेंगी। आर्या साल दो हज़ार बीस में उस वक्त सुर्खियों में आई थी जब वो सिर्फ बाईस साल की उम्र में ही देश के सबसे युवा मेयर बन गई थी।
देश में कम हो रहे कोरोना के मामलों के बीच यात्रा प्रतिबंधों पर भी धीरे धीरे ढील दी जा रही है। कई राज्यों में नाइट कर्फ्यू खत्म कर दिया गया है। वहीं अब कर्नाटक सरकार ने गोवा और केरल से आने वाले यात्रियों के लिए राज्य में आर टी पी सी आर की नेगेटिव रिपोर्ट दिखाने की अनिवार्यता खत्म कर दी है। साथ ही कहा है कि इन राज्यों के यात्रियों को केवल अब अपना पूर्ण टीकाकरण का प्रमाण पत्र दिखाना होगा। केंद्रीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर शुक्रवार को जर्मनी और फ्रांस के छह दिवसीय दौरे पर जाएंगे। इस दौरान वो कई महत्वपूर्ण कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बगाची ने बताया है कि विदेश मंत्री अठारह से तेईस फरवरी तक जर्मनी और फ्रांस के दौरे पर रहेंगे। जर्मनी में वो म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन में भाग लेंगे। वहीं वो विदेश मंत्री और सम्मेलन में भाग लेने वाले अन्य प्रतिनिधियों के साथ द्विपक्षीय बैठकें भी करेंगे। खबरों की और जानकारी के लिए देखते रहिए DNP India. तब तक के लिए नमस्कार।